वेलकम बैक दोस्तों आज हम तीन टॉपिक कवर करेंगे फिर्स्ट इलेक्ट्रोनिक कॉंफिग्रेशन लिख्यों ये सामने और मेगनेटिक प्रोपर्टीज और कलर सबसे पहले इलेक्ट्रोनिक कॉंफिग्रेशन तो मोस्तों ताइम जो क्वेश्टन होता है यह दिस फ्रॉम 3D सिरीज और फिर्स्ट ट्रांजिशन सिरीज इलेक्ट्रोनिक कॉंफिग्रेशन आपके सामने है कि इसमें 3D और विटल फिल लोता है यह को 21 तो इस 3D 1 4S इस नौल 4S 2 3D 1 22 3D 2 23 3D 3 there are two exceptions chromium and copper यह दो exceptions आपको याद रखने है बाकी सारे atomic number याद है तो इलेक्ट्रोनिक कॉंफिग्रेशन आप इसली लिख सकते हो क्योंकि 21 3D 1 22 3D 2 23 3D 3 25 3D 5 26 3D 6 27 3D 7 28 3D 8 and 33 3D 10 तो first question यह बनता है कि why chromium and copper has exceptional electronic configuration यह अपवाद क्यों है क्योंकि chromium और copper में इस case में एक electronic 4S से shift होता है होना के लिए 4S 2 3D 4 बट अगर 4S 1 3D 5 हो जाता है तो D orbital जो है that is exactly half field because of extra stability of exactly half field electronic configuration one of the electron shift from 4S to 3D and that's why chromium has exceptional electronic configuration in copper it has D10 configuration fully filled D orbital and fully filled electronic configuration it has extra stability another question आता है why chromium and copper has exceptional electronic configuration तो आप लिखोगे because in chromium it has exactly half field electronic configuration exactly half field D orbital और copper में it has fully filled D orbital and that has extra stability that's why they have exceptional electronic configuration तो यह आपको learn करना है पहला तो काम यह है आपका उसके बाद आ जाते हैं अगर आए कि electronic configuration of ions take an example आपको बुछ लिया MN2+, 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 की पर electronic configuration क्या होगी तो याद रखना इसके आगे क्या है इसके आगे तो आज़न होगा सब क्या आगे 4S to 3D5 तो बताओ दो electron कहां से remove होगे तो दो electron जो remove होगे याद रखना that is always removed from higher shell number कहां से remove होगे इसका end higher होगा तो 3 और 4 3 और 4 में concept value जादा है 4 तो electron होगे 4S चाहे 4S पहले भर रहा है बड़ क्योंकि higher shell number है इसलिए electron हमेशा ही 4S से remove होगा तो इसकी electronic configuration होगे 3D5 चाहे 5 चाहे 5 एफ़ी 3 प्लस बोली तीन electron निकालने है दो दो निकले होगे फूर एस से एक कहां से निकले होगा 3D तो इट है जाज अगें 3D5 configuration कोबाल्ट 3 प्लस 2 इस से 1 तो 3D6 इस वेरी सिंपल लगर आप कर लोगे सारे ऐसे करना है copper 1 प्लस and copper 2 प्लस बोलो copper 1 प्लस में 4S से एक लेक्ट्र निकल गया 3D10 जितना positive charge है उतने लेक्ट्र रिमूव करने है आपको 1 प्लस है तो 1 इलेक्ट्र रिमूव करो 2 प्लस है तो 2 इलेक्ट्र रिमूव करो तो 2 इलेक्ट्र रिमूव करोगे तो कितना हो जाएगा 3D 9 जिंक 2 प्लस 4S2 निकल गया 3D10 क्रोमियम 3 प्लस 3 इलेक्ट्रो निकल ले एक निकल गया 4S से तो बाकी 2 कहां से निकलेंगे 3D से तो बचा क्या 3D 3 तो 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 बाउट इलेक्ट्रो निक कॉन्फिग्रेशन आफ आटम्स एंड देर आइंस बस एक ही पॉइंट याद रखना है आपको कि जब आइंस बनाओगे तो इलेक्ट्रो जो रिमूव करना है that is always removed from higher shell number first from higher shell number और अगर shell number सेम है तो पहले F से जाएगा अगर F है तो फिर D से जाएगा P से जाएगा S से जाएगा जैसे मालिया किसी पर 4S भी है 4P भी है 4D भी है 4F भी है number same है highest shell number 4 है let us take an example तो सबसे पहले अगर 4F filled है तो पहले 4F से जाएगा 4F नहीं है तो 4D से जाएगा 4D नहीं है तो 4P से जाएगा और add the end 4S तो इसमें तो सिर्फ 4S ही था 4P, 4D, 4F तो vacant है इसलिए 4S से लेक्ट्रो रिमूव किया इसलिए उसको मैं नेक्स्ट वीडियो मैं आपसे शेयर करूँगा तो उससे पहले आपको परटीस को इंटिफाई करना तो लर्न electronic configurations को इस बाकबोन of deblock elements अगर आपकोई को आती होंग electronic configurations तो आपका half of the job is done राइट Ok, all the best झाल झाल झाल